देखिए, ये क्वेश्चन है, ये भी मोस्टली ज़्यादातर पूछा जाता है। एक मंकी है जो कि एक पोल पर चढ़ रहा है और एक घंटे में वो 30 फीट चढ़ लेता है और 30 फीट चढ़ने के बाद देन वहाँ पे वो रेस्ट करता है और जब वो रेस्ट करता है तो वो 20 फीट जो है वो नीचे खिसक जाता है, डिसेंड कर जाता है, ठीक है। और खिसकने के बाद फिर अगेन वो दोबारा क्लाइंबिंग चालू करता है अपने नेक्स्ट आवर की, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है कि अगर पोल की लेंथ जो है वो 120 फीट है और अगर मंकी सुबह 8 AM पे क्लाइंबिंग चालू करता है तो कितने बजे कितने बजे वो टॉप ऑफ द पोल पे पहुँच पाएगा। तो आइए देखते हैं किस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व आउट करते हैं। देखिए, इस क्वेश्चन में 30 फीट वो ऊपर चढ़ता है और 20 फीट फिर वो नीचे गिर जाता है। दैट मीन्स अगर मैं नेट यहाँ पे देखूँ, अगर 30 फीट वो ऊपर चढ़ रहा था, ठीक है, और 30 फीट ऊपर चढ़ रहा था और 20 और 20 फीट वो नीचे गिर जा रहा था, ठीक है। तो अगर मैं उसकी नेट डिस्प्लेसमेंट देखूँ कि नेट वो कितना चढ़ रहा था एक घंटे के अंदर, तो मैं कह सकता हूँ वो 10 फीट ही आपका चढ़ रहा था एक घंटे के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ पोल की हाइट जो थी, लेट्स से हमारे पास यहाँ पे 120 फीट की थी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ स्टार्टिंग के 90 फीट तक, you know 90 फीट तक तो ऐसे ही चलता रहा, 90 फीट तक वो 10 फीट पर आवर की स्पीड से चलता रहा। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ उसको कितना टाइम लगेगा 90 फीट कवर अप करने में, तो 90 फीट डिवाइडेड बाय 10 फीट से अगर आप उसकी देखोगे तो यहाँ पे मुझे मिलेगा 9 आवर्स, तो उसे 90 फीट कवर अप करने में लग जाएँगे। जब वो यहाँ पे पहुँच जाएगा उसके बाद तुरंत ये जो आखिरी के जो 30 फीट हैं वो तुरंत एक बार में वो कवर करेगा और उसके बाद वो यहाँ से स्लिप डाउन नहीं होगा। यही एक ट्रिक है इस क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि यहाँ पे स्लिप डाउन करने का कोई कंसेप्ट नहीं है बिकॉज ऑलरेडी वो टॉप पे पहुँच जाएगा। तो दैट मीन्स ये 30 फीट कवर अप करने में उसे जस्ट वन आवर लगेगा, वेर ये जो 90 फीट कवर करने में उसे यहाँ पे आपके 9 आवर्स लगेंगे, ठीक है। तो टोटल जो है यहाँ पे उसको कितना लगा, यहाँ पे 9 प्लस वन आवर, और दैट मीन्स उसे टोटल लगे यहाँ पे आपके 10 आवर्स, ठीक है। तो दैट मीन्स कि अगर वो 8 AM पे सुबह शुरुआत करता है और इसमें अगर आप 10 आवर्स जोड़ेंगे देन आपको 6 PM आपको आंसर मिलेगा। So this is the answer to this question and इस प्रकार से ये क्वेश्चन सॉल्व आउट होगा। ट्रिक आपकी बस इस क्वेश्चन में यही है कि जब वो फाइनल 30 फीट चलेगा तो फिर वहाँ पे वो स्लिप डाउन करने का कंसेप्ट नहीं आएगा बिकॉज वो already top of the pole पे होगा, ठीक है।